Hello everyone, management Mantra के इस वीडियो में आप पढ़ेंगे direct marketing, प्रत्यक्ष वितरण। तो नेक्स्ट आप देखते हैं कि direct marketing से रिलेटेड कौन कौन से टॉपिक आप इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो फर्स्ट आता है इसका Meaning, टाइप्स, कंपोनेंट, Advantages और Disadvantages. इन सभी को डिटेल में देखने से पहले कॉर्नर आई बटन पे क्लिक करके आप एडवर्टाइजिंग मैनेजमेंट की प्लेलिस्ट देख सकते हैं, जिसके अंदर आप एडवर्टाइजिंग से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पर वीडियो देखेंगे। और डिस्क्रिप्शन में मैनेजमेंट और कॉमर्स से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट के वीडियो के प्लेलिस्ट का लिंक अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो फर्स्ट आता है इसका Meaning. जो direct marketing है ये टाइप है marketing कैंपेन का, जहां पर की कंपनी डायरेक्टली टारगेट करती है specific group of potential client को कम्युनिकेशन इन्फॉर्मेशन के थ्रू। मतलब आप इसमें कैंपेन चलाते हैं, डायरेक्ट उन लोगों को मेल करते हैं जिनको कि आप प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं। तो एक डिफाइंड मेथड होती है कि आप कैसे अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को प्रमोट कर सकते हैं, कंपनी के प्रोडक्ट या सर्विसेज को प्रेजेंट कर सकते हैं टारगेट ऑडियंस के सामने। इसमें कोई भी एडवर्टाइजिंग का मिडिल मैन इन्वॉल्व नहीं होता। कंपनी डायरेक्ट अपने टारगेट मार्केट या फिर कस्टमर को मैसेज डिलीवर करती है। टारगेटेड फॉर्म होता है marketing का। इसमें फोकस होता है कि हम कौन सी इन्फॉर्मेशन को कौन से ग्रुप का उस पर्टिकुलर चीज में इंटरेस्ट है। फॉर एग्जाम्पल, आप कुछ गैजेट्स बेच रहे हैं तो आपको गैजेट्स वाले जो उन लोगों को गैजेट्स में इंटरेस्ट है उन्हीं लोगों को आपको उससे रिलेटेड मैसेज या फिर उन्हीं लोगों को आपको टारगेट करना है, उन्हीं तक इन्फॉर्मेशन भेजनी है। तो direct marketing एक अटेंशन है कि आप डिफाइन करें क्या एक्शन होगा टारगेट ग्रुप ऑफ क्लाइंट का, आप ऑर्डर को प्लेस कैसे करेंगे, लोग कैसे वेबसाइट को विजिट करेंगे, आप साइन अप करते हैं, क्या ट्रायल होगी, क्या रिक्वेस्टिंग इन्फॉर्मेशन होगी, मतलब आप कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में क्या इन्फॉर्मेशन उनको देना चाहते हैं वो आप डायरेक्टली देते। तो direct marketing जिसमें कि हम बहुत सारे फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन का यूज करते हैं, like direct mail, tele marketing, SMS marketing, newspaper, face to face marketing, coupon, brochures, post cards और वेबिनार। तो ईमेल marketing वाइडली यूज किया जाता है direct marketing में कंपनी के। Direct marketing मेथड है कि कैसे हम, तो direct marketing डिफरेंट होता है indirect marketing से। Indirect marketing में हम ब्रांड की अवेयरनेस को क्रिएट करने के लिए करते हैं, पर direct marketing का फोकस होता है कि कस्टमर उस प्रोडक्ट या सर्विसेज को तभी बाय करें, उसके लिए हम direct marketing करते हैं। तो indirect marketing brand awareness, loyal audience के लिए और लॉन्ग टर्म तक चलते रहने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट आता है कि कौन कौन से टाइप्स होते हैं direct marketing के। तो इसमें है email marketing, web push marketing, mobile marketing, messenger marketing, social media, direct selling और टेली मार्केटिंग। अब इन सभी को डिटेल में देखते हैं। फर्स्ट आता है ईमेल marketing. ये एक सिंपल, अफोर्डेबल और मेजरेबल होता है। आप कस्टमर के साथ कनेक्शन बनाते हैं। तो कंपनी इसमें यूज करती है ईमेल का, जो कि डायरेक्टली मेल को, प्रमोशन मैसेज को, प्रोडक्ट या सर्विसेज से रिलेटेड स्पेसिफिक क्लाइंट को भेजा जाता है। इसमें हम ईमेल का यूज करते हैं जिसमें transactional email, promotional email, newsletters होते हैं जिनको कि हम बिजनेस ईमेल में ऐड करते हैं। तो इसका एग्जांपल है कि हम कैसे ईमेल marketing के Strategies को इफेक्टिवली तरीके से बना सकते हैं। मतलब जो आपको ईमेल मिलते हैं जीमेल पे जो आपका अकाउंट होगा उसमें जो मेल आते हैं, मोबाइल पे जो मेल आते हैं, जितने भी मेल्स होते हैं जो आपके स्पैम में या फिर जंक मेल्स होते हैं वो सारे आते हैं इसके अंदर। मतलब आपने पर्टिकुलर वेबसाइट पर लॉग इन किया तो वो आपको हमेशा कुछ ऑफर है, कुछ डिस्काउंट है, तो वो आपको मैसेज करता रहता है। तो इस तरीके से ईमेल marketing काम करता है। नेक्स्ट आता है web push marketing. Web push marketing ये भी टाइप है direct marketing का, जो कि आपको नोटिफिकेशन मैसेज देते हैं जो कि कस्टमर को शो होता है ऊपर। जब भी आप इंटरनेट के कनेक्शन में होते हो तो आपको जो आपको मोबाइल पे नोटिफिकेशन आते हैं, लुक फॉर न्यू शूज, जैसे कि कुछ नई शूज की आपने साइट विजिट की होगी तो उससे रिलेटेड मैसेज आया आपको पर्टिकुलर साइट का। तो इस तरीके से मैसेज डिस्प्ले होते हैं जो कि आपको नोटिफिकेशन के फॉर्म में रेक्टेंगुलर सेक्शन में मोबाइल या लैपटॉप की स्क्रीन पे दिखाई देते हैं। इनको हम बोलते हैं वेब पुश नोटिफिकेशन। ये हेल्प करते हैं कि हम वन टू वे कम्युनिकेशन कर सकें, सब्सक्राइबर को जो भी नीड है पर्टिकुलर एड्रेस करना चाहते हैं उससे रिलेटेड हमारे पास डेटा होता है और उन्हीं लोगों को ये मैसेज डिलीवर होता है। तो ये इन्फॉर्मेशन स्टोर होती है सब्सक्राइबर के ब्राउजर में और उसके अकॉर्डिंग ये उस इन्फॉर्मेशन का यूज करके उनको ये मैसेज सेंड करते हैं। नेक्स्ट आता है mobile marketing. Mobile marketing involve होता है कि हम सेंड करते हैं डिफरेंट प्रमोशनल कंटेंट को यूजर के साथ मोबाइल डिवाइसेस पे। तो मोबाइल marketing लॉन्च करता है मार्केटर कि हम इन्फॉर्म करें कस्टमर को क्या बेस्ट डील है, क्या सेल्स है, रेगुलर अपडेट देते रहते हैं हम मोबाइल पे। तो वो होता है हमारा मोबाइल marketing. नेक्स्ट आता है messenger marketing. Messenger marketing approach बताता है कि हम प्रमोशन और marketing करते हैं, लाइक चैटबॉट जिसमें कि हम डिफरेंट मैसेजिंग ऐप का यूज करते हैं लाइक व्हाट्सएप, फेसबुक या फिर टेलीग्राम, जिसपे कि कंपनी आंसर करती है कस्टमर के क्या क्वेश्चन है ऑटो पायलट मोड पे, जिससे कि पॉसिबल होता है कि आप सही कन्वीनियंट तरीके से अगर उनकी कोई क्वेरी है, उनको कोई डाउट है किसी भी प्रोडक्ट से रिलेटेड, तो आप उसको सॉल्व करते हैं। तो ये मैसेंजर marketing होता है। कुछ अदर टाइप्स होते हैं direct marketing के जो कि बिजनेसेस यूज करते हैं, like social media, direct selling और tele marketing. Social media widely use किया जाता है बिजनेस में। सोशल मीडिया में आप कैसे प्रमोट करेंगे ग्रोथ ऑडियंस की, ये हेल्प करता है कि कंपनी कैसे फीडबैक ले सकती है प्रोडक्ट के बारे में, उसके बारे में लोग क्या सोचते हैं, क्या कमेंट करते हैं, वो आप पता करते हैं। नेक्स्ट आता है direct selling. Direct selling में इन्वॉल्व होता है आप पोस्ट करते हैं मेल को, प्रमोशनल मैसेज को ब्रांड, प्रोडक्ट या सर्विसेज से रिलेटेड। इसमें इंक्लूड होता है लाइक पोस्ट कार्ड्स, कैटलॉग्स या फिर एनवेलप मेलर। नेक्स्ट आता है टेली मार्केटिंग। टेली मार्केटिंग अप्रोच होता है direct marketing का, जिसमें इन्वॉल्व होती है क्या रीच है पोटेंशियल क्लाइंट की, फोन कॉल से वो कैसे सेल्स के कॉल को अटेंड करते हैं, कैसे वो अपने प्रोडक्ट के बारे में बताते हैं। तो एक इफिशिएंट टूल वो होता है कि आप marketing कैंपेन में आपने एक नंबर दिया, टोल फ्री लोग उस पर कॉल करके आपके प्रोडक्ट या सर्विसेज के बारे में और ज्यादा डिटेल में जान सकते हैं। नेक्स्ट आता है क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं direct marketing. तो इसमें फोर है, contact database, unique offer, creative और कम्युनिकेशन मेथड। तो इन सभी को डिटेल में देखते हैं। फर्स्ट है कॉन्टैक्ट डेटाबेस। कॉन्टैक्ट डेटाबेस एक असेंशियल कंपोनेंट होता है direct marketing का। इसके एब्सेंस में marketing को हम नहीं कर सकते। ये सिंपली कलेक्शन होता है कि रिकॉर्ड का, क्लाइंट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन होती है, पोटेंशियल है, एग्जिस्टिंग वन है, मतलब एक बार आपके पास आया है कि हमेशा ये आपका प्रोडक्ट लेता है, तो आपको इसमें कस्टमर या क्लाइंट के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो कंपनी के पास क्वालिटी रहती है कि कॉन्टेक्ट डेटाबेस को वो यूज करें। इसमें आप चेंज कर सकते हैं कम्युनिकेशन को दूसरे क्लाइंट को सेम टाइम पे इंडिविजुअल के मैनर में। तो कॉन्टेक्ट डेटाबेस कंपनी को बताता है कि वो क्वालिटी कॉन्टेक्ट डेटाबेस करे, वो एक ही बार में कंपनी सेम ही इशू के बारे में डिफरेंट नंबर ऑफ ऑडियंस से या क्लाइंट से डिफरेंट तरीके से डील कर सकती है इंडिविजुअल मैनर में। नेक्स्ट आता है unique offer. Offer simply deal होती कि जो भी कंपनी कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए कम प्राइस में उनको, उनको कुछ एक्सक्लूसिव बोनस देती है। ये अपॉर्चुनिटी रहती है कि वो पर्टिकुलर प्रोडक्ट ट्राई करें, क्या फ्री है, क्या लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम है, क्या प्रपोजल है कंपनी का, इसके अब्सेंस में आप इंटरेक्शन करते हैं, किस ग्रुप को आप टारगेट कर रहे हैं और क्या पॉसिबल एफर्ट्स है ताकि आप यूनिक और अट्रैक्टिव तरीके से उनको अट्रैक्ट कर सकें। मतलब वो कुछ इस तरीके से आपको लिखते हैं, इस तरीके से ऑफर या बोनस देते हैं ताकि आप उनका प्रोडक्ट लें। नेक्स्ट आता है क्रिएटिव। direct marketing में क्रिएटिव कंपोनेंट होता है कि लोगों को आप इस तरीके से अपील करते हैं जिससे उनको लगे कि आप इमोशनल हो सकते हैं, मतलब कुछ अपील का फॉर्म लेते हैं जिनसे कि आप उनको ट्रिगर कर सकते हैं। ये कंपोनेंट बहुत ज्यादा रैंक नहीं करता है, पर डेटाबेस और जो ऑफर्स है वो बहुत ज्यादा रैंक करते हैं, मतलब वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं direct marketing के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आपके पास हाई क्वालिटी डेटाबेस होना चाहिए, कुछ क्रिएटिव या ग्रेटफुल रेट ऑफ रिस्पॉन्स को ले सकते हैं। नेक्स्ट आता है कम्युनिकेशन मेथड। आपको बताता है क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी आप डिसाइड करें, क्या आइडिया है, क्या प्रपोजल है, किन टारगेट सेगमेंट को आपको टारगेट करना है। तो इसमें आप डिफरेंट तरीके से मैसेज को क्लाइंट को ओरली, रिटर्न या फिर विजुअली तरीके से कम्युनिकेट करते हैं। नेक्स्ट आता है क्या Advantages होते हैं direct marketing के। तो फर्स्ट है target audience. Direct marketing large customer पे हम फोकस नहीं करते, जो हमारा टारगेट मार्केट है हम उन्हीं को टारगेट करते हैं और उन्हीं तक हमारे मैसेज को भेजते हैं। नेक्स्ट आता है अवॉइड मिडिल मैन, जो कि बी टू सी में होता है। ये direct marketing B to C strategies होती है जो कि बिजनेस टू कस्टमर है। इसमें हम कोई भी middle man like wholesaler, distributor, retailer, ये लोग नहीं इन्वॉल्व होते हैं। आप डायरेक्टली कंपनी और कंपनी से कस्टमर के बीच में कम्युनिकेशन होता है। नेक्स्ट आता है एनहेंस प्रॉफिटेबिलिटी। इस फॉर्म के थ्रू आप प्रॉफिट को ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। जो भी एडवर्टीजमेंट की कॉस्ट है वो हट जाती है क्योंकि मेल करने में कोई बहुत कम चार्जेस लगते हैं और इंटरनेट कनेक्शन है तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, तो ये आपकी प्रॉफिटेबिलिटी को इंक्रीज करता है। नेक्स्ट आता है इफेक्टिव पर्सनल इंटरेक्शन। जो भी बी टू सी है तो इसमें आपका सेलर और बायर का इंटरेक्शन होता है, इसमें कोई भी मिडिल मैन इन्वॉल्व नहीं होता है। तो आपको इसमें डायरेक्ट फीडबैक कंपनी से मिलता है, कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी सॉल्यूशन है, वो आपको वहीं से मिल जाता है। नेक्स्ट है रेस कस्टमर लॉयल्टी। ये हेल्प करता है कि कैसे आप कस्टमर की लॉयल्टी को इम्प्रूव कर सकते हैं, कैसे आप पर्सनल टच में रह सकते हैं, डायरेक्ट इंटरेक्शन कर सकते हैं कस्टमर के साथ में। तो कस्टमर अगर डायरेक्टली कंपनी से कम्युनिकेट कर रहा है तो उसकी लॉयल्टी इंक्रीज होती है।
नेक्स्ट आता है मोर एक्यूरेसी। जो direct marketing है बहुत सही तरीका होता है, एक्यूरेट होता है। तो इसमें आप direct marketing कैंपेन का यूज करते हैं जो कि डायरेक्ट मैट्रिक्स को बताता है, उनकी प्रेजेंस को बताता है, उसके की परफॉर्मेंस इंडिकेटर को दिखाता है। नेक्स्ट आता है अफोर्डेबल। जो direct marketing होती है वो अदर फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन के कंपैरिजन में अफोर्डेबल होती है, मतलब बहुत कम कॉस्ट में होती है या कॉस्ट इन्वॉल्व नहीं होती कि आपको सिर्फ एक बंदा चाहिए जो कि सबको मेल कर सकता है, ईमेल कर सकता है, तो ये बहुत कम कॉस्ट में हो जाती है। नेक्स्ट आता है बेटर परफॉर्मेंस मेजरमेंट। ये फॉर्म है marketing का कि आप एक्यूरेट फीडबैक ले सकते हैं इमीडिएट सेलर से, मार्केटर से। ये हेल्प करता है कि कैसे आप इफेक्टिवनेस को marketing कैंपेन की मेजर कर सकते हैं रियल टाइम में और आप उनके फीडबैक को ले सकते हैं। नेक्स्ट आता है इन्फॉर्मेटिव। जो direct marketing कैंपेन होते हैं डिटेल में प्रोडक्ट या सर्विसेज की इन्फॉर्मेशन को टारगेट कस्टमर को भेजते रहते हैं तो आपकी वैल्यू पोजिशनिंग होती है और इस तरह की इन्फॉर्मेशन उनको डिसीजन लेने में हेल्प करती है कि तो उनको सब पता होता है कि प्रोडक्ट के बारे में उनके पास सारी इन्फॉर्मेशन है तो वो सही डिसीजन ले सकते हैं। नेक्स्ट आता है कि क्या Disadvantages होते हैं direct marketing के। तो फर्स्ट आता है not suitable for all business. जो direct marketing है वो सभी कस्टमर ग्रुप के लिए सुटेबल नहीं होता है। ये हेल्प करता है कि आप अगर कुछ स्पेसिफिक टारगेट कर रहे हैं लोगों को तभी आप इस चैनल का यूज कर सकते हैं, इस टाइप के प्रमोशन कर सकते हैं। अगर आप पूरी लार्ज ऑडियंस को कवर करना चाहते हैं तब direct marketing इफेक्टिव नहीं होता है। नेक्स्ट आता है लो रिस्पॉन्स रेट। जब भी आप direct marketing का यूज करते हैं तो लोग रिस्पॉन्स नहीं करते हैं, लाइक उनके जो ईमेल्स आते हैं वो स्पैम या फिर जंक में पड़े रहते हैं, लोग उसको ब्लॉक भी कर देते हैं क्योंकि वो इतना ध्यान नहीं देते। तो ऐप क्या करते हैं, जब लॉग इन करवाते टाइम पे उनके डिटेल इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं, लाइक ईमेल, कॉन्टेक्ट नंबर, और फिर उनको रेगुलरली ईमेल करते रहते हैं। नेक्स्ट आता है एनोइंग एंड इंट्रूसिव कैंपेन। कभी कभी direct marketing के जो कैंपेन है वो बहुत एनोइंग होते हैं, लोग उसको देखना ही पसंद नहीं करते। नेक्स्ट आता है कॉस्ट। अगर आप पोस्टल सिस्टम का यूज कर रहे हैं, direct mail को आप सेंड करने के लिए यूज कर रहे हैं तो इसमें हाई कॉस्ट इन्वॉल्व होती है। नेक्स्ट आता है टाइम कंज्यूमिंग। पर्सनली आप हर पर्टिकुलर व्यक्ति को मैसेज करेंगे तो इसमें बहुत ज्यादा टाइम इन्वॉल्व होता है। नेक्स्ट होता है target many not interested people. बहुत बार ऐसा होता है कि direct marketing में इतने आपके इसमें स्पैम और जंक मेल्स होते हैं कि ये वेस्टेज ऑफ मनी और टाइम होता है क्योंकि लोग इसमें इंटरेस्ट लेते ही नहीं है। नेक्स्ट है require warm marketing to begin. जब भी आपको इसमें स्टार्ट करना है तो आपको कुछ ऐसा देखना है कि जो कि लोगों को इंटरेस्टिंग लगे, कुछ नया लगे, कुछ अच्छा हो, इस तरीके से आपको उसको यूज करना है। तो direct marketing के इस वीडियो में आपने पढ़ा इसका meaning, टाइप्स, कंपोनेंट, Advantages और Disadvantages. वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.